सिर्फ एक चम्मच तेल में आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी pasta. ये आपको इतना पसंद आएगा कि आप बार-बार ऐसे ही बनाओगे, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने वन टेबल स्पून के जितना तेल लिया है और तेल गरम हो जाएगा। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाला है। इसको हल्का सा भूनेंगे हम। ये देखिए प्याज हमारी हल्की सी भुन गई है। इसमें हम ऐड करेंगे सब्जियां। तो यहाँ पर एक शिमला मिर्च को हमने फाइन चॉप करके डाला है। इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। फिर हम इसमें कुछ स्वीट कॉर्न डाल देंगे। वेजिटेबल्स आप इसमें अपनी पसंद की डाल सकते हैं। जितनी ज़्यादा वेजिटेबल्स डाल के बनाना चाहें उतना ही आपका हेल्दी pasta बनके तैयार होगा। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की गाजर ली थी, उसको भी ग्रेट करके डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है। सब्जियाँ हल्की सी सॉफ्ट हो जाएंगी, हल्की सी भुन जाएंगी। फिर हमने इसमें डाल दिया दो बड़े साइज़ के टमाटर का पेस्ट। तो बस मिक्सी में हमने दो टमाटर का पेस्ट बना लिया, वो डाल दिया। साथ में डालेंगे थोड़ा सा नमक और अब हमें इसे अच्छे से भूनना है जब तक कि मसाला जो है तेल ना छोड़ने लगे। फिर यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे मसाला। तो ये है एक पैकेट के जितना मैं इसमें डाल रही हूँ pasta मसाला। इसी से हमारा जो pasta है उसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही गजब का आएगा। तो ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, pasta आपका फिर भी बहुत टेस्टी बनेगा। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दिए, साथ में डाल दिया एक चम्मच के जितनी पिज़्ज़ा सीजनिंग और इसको हम अच्छे से भून के तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बढ़िया सा मसाला रेडी हो गया है। अब इसको थोड़ी सी स्वीटनेस और चटपटा टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे लगभग दो चम्मच के जितना टोमेटो केचप और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना बॉयल किया हुआ pasta. तो बस pasta को पानी में बॉयल कर लिया, पानी में थोड़ा सा नमक और साथ में हमने एक चम्मच तेल भी डाला था। ये देखिए उबला हुआ pasta हम इसमें डाल देंगे और इसे हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि जितना सारा मसाला था वो pasta में अच्छे से लग जाएगा। और आप देख सकते हैं तेल का इस्तेमाल हमने इसमें बहुत ही कम किया है। तो अगर आप pasta खाने के शौकीन हैं और उसे हेल्दी वे में बनाना चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया से मिक्स कर देंगे और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा हेल्दी सा pasta बनके तैयार हो जाएगा। यहाँ पर मैंने सूजी का pasta लिया है, जिससे कि ये काफ़ी हेल्दी ऑप्शन है। आप सूजी मैदा कुछ भी ले सकते हैं। थोड़ा सा टेस्ट में मुझे टोमेटो केचप की कमी लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा केचप इसमें और डाल दिया है। बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी चटपटा सा pasta बनके तैयार है। बहुत ही कम तेल वाला, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं, बाय।